Hi friends, today will discuss priority sector lending. तो आपको मालूम है lending, lending मतलब कोई भी कस्टमर कोई लोन चाहे तो बैंक के पास जाएगा तो बैंक लोन देता है, तो बैंक, बैंक को लेंडर बोल देते हैं और आपको बोरोयर, क्योंकि आप लोन ले रहे हैं। तो जैसे बैंक लोन दे रहा है तो बैंक को थोड़ा priority sector होता है, ये गवर्नमेंट डिसाइड करता है। अभी आपने लोन एजुकेशन के लिए दिया, एग्रीकल्चर को दिया, मतलब जितने भी बैंक लोन देता है उसमें कुछ परसेंटेज 40% 70% लोन्स ये सेक्टर, priority sector को देना है। वो priority sector में क्या क्या, अ, मतलब कवर होता है वो RBI गवर्नमेंट ही डिसाइड कर देगा, और बैंक जितने भी लोन दे रहा है उसमें इतना परसेंटेज वो priority sector को देना पड़ेगा, क्योंकि लो इनकम ग्रुप को डेवलप करना है, इसका गवर्नमेंट का मकसद है। तो ये priority sector लोन्स किस किस बैंक को अप्लीकेबल होता है? जितने भी कमर्शियल बैंक है इंक्लूडिंग रीजनल रूरल बैंक्स, ये सब गवर्नमेंट का ये परसेंटेज फॉलो करना पड़ेगा। आपको सौ करोड़ का आपके पास लोन्स है तो उसमें 40% priority sector को जाना है। ऐसे गवर्नमेंट RBI रूल्स चेंज करता रहता है, उतना परसेंटेज लोन्स उस सेक्टर को देना पड़ेगा। जितने भी India में स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स है, लोकल एरिया बैंक्स है, कोऑपरेटिव बैंक्स है, ये सब ये priority sector को लोन्स देना पड़ेगा वो परसेंटेज के साथ। और ये priority sector में जैसे वो बैंक सबको लोन देता है, vehicle loan, housing loan, industry loan, ये सब, बट ये priority sector के अंदर नहीं आता। priority sector के अंदर कौन सा कौन सा आता है? एग्रीकल्चर के लिए लोन दे रहा है, एजुकेशन के लिए लोन दे रहा है, हाउसिंग लोन के भी लोन दे रहा है, रिन्यूअल एनर्जी मतलब सोलर एनर्जी, ऐसा कोई पैनल बना रहा है, कोई इक्विपमेंट खरीद रहा है, वो आता है। बट इसमें भी अमाउंट का लिमिट होता है, वो हम नेक्स्ट स्लाइड पे डिस्कस करेंगे। तो एग्रीकल्चर इंडिविजुअल फार्मर को एग्रीकल्चर लोन देता है तो वो भी priority sector अं-, अंदर आता है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे आपने एक आ, आ, मतलब ट्रैक्टर खरीद रहा है या कोई इक्विपमेंट खरीद रहा है, वो सोलर पैनल खरीद रहा है, वाटर जनरेटर खरीद रहा है, ये सब भी एग्रीकल्चर के अंदर आता है और priority sector के अंदर आता है। जैसे माइक्रो फाइनेंस लोन्स देते हैं, छोटे छोटे लोग के लिए माइक्रो फाइनेंस लोन देते हैं, ये भी एग्रीकल्चर के अंदर आता है और priority sector के अंदर भी आता है। जैसे मैंने डिस्कस किया, ये वाला इंपॉर्टेंट है, कोई एग्जाम में प्रिपेयर हो रहा है तो हर एग्जाम में, बैंक एग्जाम में एक क्वेश्चन होता है, मतलब जितना परसेंटेज priority sector को लोन्स देना पड़ेगा। तो कमर्शियल बैंक्स उसके पास सौ रुपये होगा तो चालीस परसेंट, चालीस रुपये priority sector को देना है। Small financial bank seventy five percent, वो लोग के पास सौ रुपये होगा तो seventy five rupees priority sector को लोन देना पड़ेगा। और इसके अंदर सब टारगेट होता है, मतलब ये फोर्टी और सेवेंटी फाइव के अंदर भी सब टारगेट होता है। उसमें एटीन परसेंट एग्रीकल्चर को देना है, माइक्रो एंटरप्राइजेस को seventy seven point five percent देना है, वीकर सेक्शंस को ट्वेल्व परसेंट देना है। ये टारगेट हो गया और सब टारगेट भी हो गया। और ये मतलब ये सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हमने ऑलरेडी इधर डिस्कस कर दिया ना, ये micro enterprises. Khadi and village industries sector को कोई भी लोन दिया तो ये वाला priority sector के अंदर आ जाएगा और सब टारगेट की अंदर भी आ जाएगा। और एजुकेशन लोन, कोई भी एजुकेशन लोन बीस लाख के अंदर होगा तो ये priority sector की अंदर आ जाएगा। और रिन्यूएबल एनर्जी, कोई भी विंड मिल इंस्टॉल कर रहा है या स्ट्रीट लाइट्स इंस्टॉल कर रहा है, रिमोट विलेज इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिफिकेशन कर रहा है, सोलार बेस्ड पावर जनरेटर खरीद रहा है, ये सब इंडिविजुअल परचेज किया तो दस लाख का लिमिट है। कोई भी आ, बड़ा कंपनी से है तो थर्टी करोड़ तक लिमिट है। ये लोन दिया तो बैंक ये priority sector के अंदर दिखा सकता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे अपने एजुकेशन लोन क्या लिमिट है priority sector के लिए, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी कितना लिमिट है, ये सारा एग्जाम में आपको पूछ सकता है। तो कॉमन गाइडलाइंस, मतलब priority sector लोन कभी भी कोई भी बैंक दे रहा है तो गवर्नमेंट क्या रेट डिसाइड करता है वही रेट देना पड़ेगा। और जित, जितने भी लोन्स है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंदर है उसमें अडहाक चार्जेस, इंस्पेक्शन चार्जेस ये सब नहीं डालना कोई भी। और कोई भी priority sector लोन आया तो उसका रिसीट देना पड़ेगा, सैंक्शन रिजेक्शन क्यों डिसबर्समेंट हुआ वो सारा इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। और हर एप्लीकेशन को एक्नॉलेजमेंट भी देना पड़ेगा बैंक्स। Thank you friends, मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर लेना, कमेंट कर लेना, फ्रेंड्स को फॉरवर्ड कर देना।